नमस्ते निद्यार्दिकत्लों स्लिवन निद्यार्य अंबवावार्थी पड़ेड़ेश्री एंड अपनु अधिक साखतकर गरूछे। आजी अबरे विसेलिंदी तुरणों मा जेव बध्यक छे धर्तिकी सान एना विसे अबड़ा अभ्यास करवाना छे। तुम्हें तो अधर्तिकी शान यानि कि दर्तिकी शान जो पड्यक कविता है गीत है उसके बाले में हम आज जानेंगे लेकिन उससे पहले ये पड्यक किसमें लिखा है वो चर्णा हमारे लिए जर्णी है। किसी भी काविय यानि कि पद्य यानि गित या काविय की सुरुआत करते हैं तो उससे पहले उसके जो कविता लिखिये उसके बारे में पहले हम जानते हैं। तुम्ही तो अब जानते होंगे सायद कि ये जो काविय है धर्णी कि श्याहान पंडिक बरत व्यास जी ने लिखिए। तो सबसे पहले हम बरत व्यास जी के बारे में जानेंगे कि बरत व्यास जी का जबन कम हुआ था। अपनित भरत भयास जी घंदीसाहिते जड़तके जाने वाने के रुप में जाने जाते हैं यानि कि पंडित पर प्यास जी वो फिल्म जगत में उनका बहुत बड़ा योद्दान रहा थे तो इद्यार थे दो उनका जन्मा राजस्थान के चुरू नाम के शबी में हुआ था यह की पंडिर परतियास जी का जन्म राजस्थान के शब्दव जुरू नाम का जो सभा था वहां पे हुआ था उन्होंने कई सारी काविय रच्णाइं के लिए गीत रच्णाइन के लिए कि लिए के लिए बहुत सारे कावियायाने लिखे हैं और अब इस धरति के साहनु हम पध्य ले रहे हैं वह गीत का लेग बाग है और उन्होंने गीत की रचना है हिंदी फिल्मों में भी लेगे लिए यानि कि पंडिक भरत प्यास जी है उनकी जो बहुत सारे ऐसे गीत है जो फिर्म के अंदर भी ले गए वह आप लोग जानते हैं फिर्म के अंदर गीत होते हैं तो उनमें से पंडिक भरत प्यास जी के ने भी बहुत सारे गीत दिये हुए यानि कि जो फिल्म के अंदर गीत होते हैं वो पंडिक भरत प्यास जी के बहुत सारे गीत है और उनके गीत के अंदर बहुत सारे मानों मुल्य की प्रतिस्तापित हुआ है उनके गीत के अंदर मान छो सब्ला हो उनुशो अच्छावण में आए धिनन पिल्स गाव के गोरी से लिया गया यानि आच्छो हम जो इक पढ़ने चाहा है वो उनिशो अट््छावन के अंचर आया हुआ एक फिर्म था, फिर्म का अम है गाव की गोरी उस गिर्थ से उस इल्म से इस गिर्थ को लिया गया है इस गिर्थ का नाम है आप चानते हैं कि दर्थी की सान इस गिर्थ में मनुष्य की महता को देखते हुए मनुष्य को सबसे दिमान माना गया है आप सभी चांटे ही, हम कौन-कौन से प्राणियों के बारे में बात पर करेंगे ज़ती के ऊपर बहुत सारे प्राणिनों होते हैं, तो उस प्राणिनों में से मनिष्य भी प्राणि है, लेकर उन सभी प्राणिनों में सै, जो मनुष्य प्राणि में मनुष्य को रहा है बथि मान है, heritage सोच सक Top Parts, और तर्ग कर सकता है और जो दूसरे सारे प्राणी है, वो खा सकते हैं, सो सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर तर्ट करने की सकती गुति नहीं, वो बुद्धी नहीं, उसके अंदर बुद्धी गुति नहीं, वो बोल नहीं सकते हैं, लेकिन मनुश्य के अंदर सब कुछ होता है वह आप सभी जानते हैं और मनुष्य अपनी बुद्धि से कट्वर परिश्टाम भी करता है बल पर जल धल पर नब और तमाम प्रप्थयां अरजिन हो सकते हैं यानि कि वह जो परिश्टाम के द्वारा बल के द्वारा सब कुछ प्राप्त कर सकता है अपनी शक्तेशे प्रप्रूति की बहुत सीमान तक अपना अनुपलन धाले हैं सब भल हुआ है आप जानते कि मनुष्य बहुत सारे ऐसी रचलाएं हैं वो कर सकता है अपने बुद्धी के कारा वो बहुत कुछ प्राप्त कर सकता है आप सभी चानते हैं कि हमारे देश के बहुत सारे विद्णानी पैसे हैं जो दर्दी से और आकास तक कोर सकते हैं वो किसकी कारा है अपनी बुद्धी के कारा है तो यानि कि धर्दी से हम आखास तक हंगर तक चंडर तक पोष सकते हैं, तो आप समझो की मनुषे जैसे क्या नहीं कर सकता, तो इस दावे के अंदर कभी ने वही बताने के कोशिज के, वही बताया है, कि मनुषे के अंदर अतनी गुद्धि होती है कि वो कुछ भी कर सकता, कभी बताते हैं मनुष्य की सक्ति के सामें कोई भी कालय और सम्होब महरी देखो कभी भी यही कहते हैं कि श्रट चाहे तो कुछ दीतर सकता है लेकिन उसके लिए उसके गुद्धी बहुत जरूरी हो, अपने गुद्धी का उप्योग करना जरूरी होता है, मनिश्य अपने गुद्धी का उप्योग कर सकता है, गुद्धी का प्रव्योग कर सकता है, तो उसके लिए आसंभव रही हो, कुछ भी हो लेकिन वह सब कुछ क कि manishya जो चाहे मवब प्रक्त कर सकता है यानि मनुष्य जी घल्टि की शान है यहीं काव्य में आत्म ने कर सकता है यहीं हमारी महाँंत का प्रणाम है तो Vidadimidrov हमने पंडित भरतविया'S के बारे में जाना की पंदेत रधियास जी का जो जन्मग हुआ था, तु राजासाने के चुरू नाम के कस्बिल में हुआ था और पंदेत रधियास जी ने बहुत सारे हिनी फिल्मों के अंदर अपने कित रचना गीई है जो इस कावय की हम भात कर रहे हैं वो आपको समझ में खायर आ गयां होगा के आपको बताया के हिस कावय को पर इस गित से लिए गाया था और कुंसे साथ में आए अए होए थी कुछ याद आया है Mark helped me through 19 advance पहीत दृट में जो फिर्म आए थी फिर्म का नाम क्या था वाल उसके अंदर से, ये कावया लिया गया हुगा है, ये लिया गया है, तो विध्या सबसे पहले हरे हम इस थावय का गान करें के, और फिर थोड़ा-धूड ghaan करके हम आगे उसको उसका जो पसंद करें, और उसकी जो सम्झूत है उसके बारे में हम जाने तो सबसे पहले विद्ध्या के पर असे करते हूं कि आपको भी पसना आएगा गाना आपको भी पसना आएगा अब जो गुरह की से जानते हैं इस गिर को और आप लोगों हिए भी बहुत बार प्लाया होगा तो धर्ती की सानतू भारत की संतान तरी मुख्ली में बहत तो आन है मनुशतू बड़ा मान है मनुशतू बड़ा मान है धर्ती की सानतू भारत की संतान तरी मुट्य में बालतू खान है मनुशतू बड़ा मान है मनुशतू बड़ा मान है तो विद्यार दिन्टो जो पहला प्रग्राफ दे उसका हमने धान किया तो यह जी काव्य वे इसका धान हमने किया तो धर्ती की सान तो भारत की संता यह जो धर्ती यानि की बूर्य आपको पता है हम किसकी बात करें तो धर्ती की सान मनुश्य को कभी कहते है कि दुल्व धर्ती की सान ही भारत के संता यह यह जो भारत माता है उसकी तू संतान है तेरी मुट़्ियों में बनने दुखान improving जो यह मुट्टी है, उसके अंदर तुपान चांत समाया हुआ है, मनुष्य तुम्हूं बड़ा महाल है, यानि उसका हां गुज्रात में भासांतर चरेंगे, तुम कभी कहते हैं, हे भारत माताना संतान, तुम आपण धर्थीनु गव्रवच, हे भारत माताना संतान, तुम दर्थीनु गव्रव चे, तारा तुपान, तारा मातोखान ने, तारा मुठियों माँ जखड़ी राखे, यह वी तारे अंदर सकती चे, आजे तोखान चे, तोखान ने, तारे मुठियों माँ जखड़ी राखे, यह तारा माँ सकती चे, हे मनुष्य तुम खड़ेखार मह आले आप मंतियें अंदर कभी यू करे छे के हे मलुष्य तुम आप भारत मातानी संतान जे आपने बद्दर जाड़े चापने भारत ने कुप माहां देस सरीले मानी जोबारे चापने जन्मक में छे जन्मब होवी एटले, जन्यनी चन्मब जन्यनी माता है एटले आपणा माते स्रेष्ट आने बारत नी ची फूनी चे देना आपणा सूख कहिए छे माता, दर्धी माता तो बारत माता બારત મારતા જારં જેં તે તેકે સેષ્ટછે તો હે સેષ્ટ જેશ્ટચેત જેશ્ટરતી તેશ્ટેવેષ तो यह पारत मातानी संतान तु अधर्दिनु गव्रव छे अधर्दि माटे तु गव्रव समान छे तार्यामा तुखान ने तारी बुट्कियों ने तुखान ने रोपवाईन शक्ती छे हे मनुष्य खरे करतू बहुत महान छे तो आपड़े यह आजे तेलनी पंती चे आपड़े तेना विसे समझे अवे जे आगाड़े पंती चे तेनु गाहान करेशू अने तेना विसे आगाड़ समझेशू तुझो जाए परवत पाहाण को बोड़े तुझो जाए नद्यों के मुख को इमोड़े तुझो जाए मार्टी से अमर उतनी जोड़े तुझो जाए धरती को अमर से जोड़े अमर तेरे प्राण मिला तुझको वरदान ते आत्मा में स्वयम भगवान है मनुष्य तुझो बड़ा मान है मनुष्य तुझो बड़ा मान है तुझो जाहे पर्वत को पूड़े तुझो जाहे नद्यों को मूड़े तुझो जाहे मूटी से अमर उतनी जोड़े अमर तेरे प्राण तुझको विला वरदान तेरी आत्मा में स्वयम भगवान है मनुष्य तुझो बड़ा मान है मनुष्य तुझो बड़ा मान है इस पंती में कवी कहते हैं हे मनुष्य तुझ इच्छे तो पर्वत ने पन तोड़ी सकेजी नदियो नाम प्रवागने पर वाड़ानी कारी अंदर सकेजी पर्वत छे पर्वत तमें जाने सबों पर्वत ने तोरवान पिट्टनों होस्ती होईचे ते छता हवी कहले छे के बारत माता ने तो संतान छे तू जो इच्छे तो आज पर्वत छे पर्वत ने पन तोड़ी सकेजी आहें करें छे ये मन्विष्य पूजे नदियोनों प्रवाह चे ये ये पांड वाड़ी सकेजी तपने मिर्प कर्यों अथू नदियोना प्रवात ने कीवी इतना वाड़ी सकेजी तो पूँ तुम्हें एक सान ये उपदा नड़ा पूचने जाटने तो यो तमें साबबूड़ें बसे नर्मदा नदी नीसे साबबूड़ें बसे जी नर्मदा नदी बुच्रात मीं अंनर छे अने जन नदी छे त्याहांगर्डिती तो बिचार करो एक नदी नी अंदर नी केनार बारा पाणी भड़तों नथी तो बिचार करे सके ने कोई प्राणी एक बस्तु करे सके ने तो ए साना द्वारा करे सके छे तो एक बुद्धिधारा करे सके छे दिखरा करे सके छे ज्तु करे। आकर अधन केषी करें छे बिचार करे पाणी प्राणी रोड़तों नथी चेर की आमले कोई यूधिर। इसोनप द्वान लोगत हम चेर डुद्धार इसनिरतों प्राहिके ने работы यूधिर। इटले तने मर्मानु भय वोगो जोलिए इटले ये मनुष्य कि मर्मानु ड़ाद राके आपकार जे पोटे तने चे जीमन मल्टू छे तेनु तो सारे इतना ए जिमन नो उप्योग कर अरेकाई कि दंती ने सान वियान कि दंती ने सान बढ़ने सके देवों कई कार्या करे तो अवे आपने आगाड़ों कामते चुछ नयनों में इच्पाल तेरी गतियों में पुचाल तेरी जाती में जीपा मामा काल्य है कृत्री के लालते इंदीरी साभारते मुर्टी में टांदव का तार ते विज़ तो चान जर्व सकती परचान ते वाणी में इपुका आवान दे मनुष तू बढ़ाने मनुष्य तू बढ़ाने इस पंती में तवे देते नयनों में ज्वाला नयनों में ज्याने की जो मनुष्य की आखे है उसके अंदर ज्वाला बोद है मनुष्य नी आखों नी अंदर बोद बले लितारा कि तो निन्हासमे लोत चेंवरी दर्टिखों बश्रोस wij च्वारा मुख्य नोर्डे Şimdi चाह्र 59 समाण दिन्हासमे लिए टारी टीप कोमा लोट बुच्प को य स्कती ले लेगें, तो ल कॉल दर स्कालीं तो महाल नो स्वरूप दोड़क वामावे महाकाल टो उज्जीन ने अंदर छे मृप्रदेश ने अंदर आप हो गया गया प्रुत्वी के लाल तेरी हीमगीरी समा, तुछ प्रुत्वी नो लाल चेकु धरतीनो पुत्र चे, तारी जे हीमगीरी समा, तारु चे कपाल चे, तेरी लाल चे, तारू कपावडचे लाक तेरी घुबगूटिक में टांडोम का था तार तारी चेग घुबगूटिचे तु तारी जादने उड़क् मनुष्य तु तारी जादने उड़क् ताराम अपार सक्तियों रहेनी चे एमने उड़क्मानों प्रत्नकर पिच्छे तो तारी वाली नव यूगने बोलनारी सके छे त्यानि कि तारी जे वाली छे ते नव यूगने सर्जन करनारी होई सके छे ये मनुश्य दुप्ले घर पहान छे तो हवे हो में आपड़े जे आगर अगर निपन दीचे तेनावी से जुए ज़िए मनुशतो बढ़ा माने मनुशतो बढ़ा माने यानी इस सपोति में कभी कहतेंगे तरह कहों धर्ती समार दिरज राकवानी सकती दर्ती निरज राकवानी सकती चेजिति म趣 राली अंदर पॉंच चे इवीच जिल्थे ताराहां अग्नी समान भस्म करी देवानी सकती छे तारी अंदर चे सकती छे अस अग्नी छेवीच इँना कोई पर असने भस्म करी सके छे ते वीच तारीया नवेपड सकती रगद्य मेंदी छे तू जो निष्च्राइए करसे तो काण आगण वद्धीतो रूखिए सके दति पर पापनो जे कूर आवियो छे तो आगण वद्धीता रूखिए सके छे ये पशुता ये पुद्धा ये रूखिए सके छे जी प्षुटा आजे नमस्त कुछु करेशची इसे रहे होटे सकेची तर्ति धशु पर खराब बस थार जा नहें तेने तो हिं मत की पराश्ट करेशकी तारी अंदर हिं मत्हट पराज़ें करेशची पराश्ट करेशची इपा बुद्ध, तारम गुरुषति छेवी उच्छ फोड़े नी बुद्धी चीछ। जे गुरु अनि अन्दर बुद्धी हो छे। Aldo ग्रुभस्पती चे वि उच्छकोटी नि गुद्धी चिये गुरु अनि अंदर गुद्धी ओर गुद्धी होई चे। पुद्धी ताय अनि अंदर रहेलिए छे। अनी तुस्कार पाविगा खेraw गुद्धि भी आहासा तुस्कार बसुन्गिनायी दrobe लिए दें कुण सके ची विध्यार्थी में इस मांऐ खुझे । विध्यार्थी में घुद्ध दो धत्तिकी सान कावे दो भी है अने अन्या तमेरी बोर्ट बर जोए सको छो कि इन्हा सब्दार्थ छे तो एस सब्दार्थ अमारे अमेर माट भूपार लखवाना छे इन्हा सिवाइपार इन्हुची साज्ये प्रश्ण छे अमारे लखवाना छे चुछ साथेहा प्रेश्णल है अदर गति कवे की गुहो दो मुष्षी में सरवाद का है। दूसरा प्रेश्णल है आप क्या आध दार थे सकते है। त्रेश्णल है । अन्वलद में मनुष्य महाान कैसी ही। धर्णी सादी किसे कभा गया है। पाच्वा प्रेश्ण में उत्रती किसान कवीता की प्रजेता कौन है और इसके अलावने दूसरे पाँच प्रेश्ण में जो प्रेश्ण रोके हैं वो पहला प्रेश्ण में कवीता में किन प्राकृतिक प्रश्य का चित्रान किया है कैसे जुस्रा प्रस्चत Sutta कवितानें मनुष्य कट्रती किस बवं अभीवेक्षित कोई गूए उसमें तमें क्या प्रएप्रता है तीसरा की निग धratic किशानसे कविदा क्या दारब कर diapers फर्ता हैं चोथा प्रेश्ण लिए मुनिश्य के लिए कोई भी कार्या और संभाव नहीं कि आधार पर अपने विचार क्रगट करें और पात्वा प्रेश्ण है धर्दी किशान तविता के केंद्रित भास राष्ट करें यानिकि मैंने आपको 10 प्रेश्ण लिए हैं वो आपको स्वाद्य के अंदर लिखना है और के आज ही मुझे यानिकि हमारे जोग रूपे उसके अंदर वो मुंपर्व करके लेशन तो आपको बेजना स्वाद्यार पुड़ा करके आपको भेजना तो थैंक्यू विद्या विले तो आस्ता करती हूं कि आपको अच्छा लगा हूं थैंक्यू